और नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका इस नए सेशन में। क्या बोलता है public, let the game begin. So we are now going to study two major topics of forex. एक है CURRENCY FUTURES और दूसरा है CURRENCY OPTIONS. सबसे पहले समझने की कोशिश करो कि यार कोई भी ये CURRENCY FUTURES या CURRENCY OPTIONS क्यों यूज करेगा। तो आंसर खाली एक ही है और वो है hedging, hedging, hedging to secure oneself. Because मुझे डर लग रहा है कि अगर मेरे पास जो करेंसी इंपोर्टर अगर मैं हूं तो मुझे जो पे करना है, एक्सपोर्टर अगर मैं हूं तो मुझे जो रिसीव होने वाला है वो करेंसी कहीं नेगेटिवली फ्लक्चुएट ना हो जाए बरखुरदार। और अगर वो नेगेटिवली फ्लक्चुएट होता है देन इन दैट केस मेरे प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर प्रॉब्लम आएगा। वो प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर इशू ना आए, and that is why I will use hedging techniques, जिसमें एक फॉरवर्ड तो है ही जो अपन लोग पढ़ चुके हैं अच्छा खासा डिटेल में। तो फॉरवर्ड के अलावा फ्यूचर्स भी है, ऑप्शंस भी है। आप आपके क्लाइंट को ये दो तीन सजेशन दोगे और उसमें से क्लाइंट को जो सबसे ज्यादा बेनिफिशियल लगेगा वो उसमें से उसको सिलेक्ट करेगा। समझ में आई बात एवरीबॉडी? तो सिंपल एकदम, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अपना ये क्या है, बेसिकली ये एक हेजिंग टेक्निक है, दैट्स इट, और कोई इसका इंटेंशन नहीं है। हाँ, अब कोई भी चीज हेजिंग के लिए यूज की जाती है या बनाई जाती है, so this was primarily based, uh, made for hedging, but public ने उसको स्पेकुलेशन के लिए लेना चालू कर दिया। सो CURRENCY FUTURES में आप स्पेकुलेट कर लो, करेंसी ऑप्शंस में आप स्पेकुलेट कर लो। वैसे इंडिया में ये सब अलाउड नहीं है, but just I am telling you कि उसके लिए भी यूज हो सकता है। But our case in India is that जो अपना क्लाइंट है, अगर वो इंपोर्टर या एक्सपोर्टर है and he wants to hedge, save himself from huge fluctuations in currency, आ जाइए, हेज करवा दूंगा। समझ में आ गया है एवरीबॉडी? सो बस इसी के बेसिस पे इंस्टीट्यूट में कुछ सम्स है, वो सम्स मैं अभी आप लोग के साथ डिस्कस करने वाला हूं। एकदम स्मूथ एंड मस्का इजी कॉन्सेप्ट है एंड आराम से हो जाएगा। अभी रेडी गाइस? अभी ready? Yes, let the game begin. So we have Arushi who is sitting outside the library and सुबह सात बजे लाइब्रेरी के बाहर बैठ के लेक्चर सुन रही है, पढ़ाई कर रही है। वेरी गुड। भरत का question सुनिए, इज इट मैंडेटरी कि एक question तो आएगा ही CURRENCY FUTURES और ऑप्शंस पे? ऐसा कहीं नहीं लिखा है मेरे भाई। सीए इंस्टीट्यूट है, वो कुछ भी कर सकता है। सो वी डोंट नो, आएगा तो आएगा, नहीं आएगा तो नहीं आएगा, but there is never ever the word mandatory. CA institute के साथ अगर वर्ड मैंडेटरी यूज कर रहे हो तो, तो ऐसा थोड़ी होता है कभी।
सो, जैसा मैं बोल रहा था, आधा तो प्रॉब्लम्स मतलब हमारे जो सीए के स्टूडेंट्स हैं उनका ओवर थिंकिंग की वजह से जाता है और इधर उधर लोगों से बात करने की वजह से जाता है। ये तेरे को पता है ये तो आने ही वाला है। अरे भाई उसको नहीं पता है, किसी को नहीं पता है क्या आने वाला है क्या नहीं। अपना काम है, चीजें जो है वो करके जाएँगे, अच्छी तरह से समझ लेंगे, फिर जो भी आएगा उसको सॉल्व करके आएँगे। तुझे लगता है कोई चीज, अब तक तू भी फाइनल में पहुँचा है, तुझे लगता है कोई चीज एकदम ऐसे मैंडेटरी होती है इंस्टीट्यूट के पेपर में? कुछ नहीं होता है मैंडेटरी मेरे भाई, एक ही चीज मैंडेटरी होती है, वो है अनप्रिडिक्टेबिलिटी, जो हर पेपर में होती है। ठीक है, so we have to be prepared for that. चलो, on that note let the game begin. So अब CURRENCY FUTURES मैं ऑब्वियसली सम के थ्रू करवाऊँगा, बट क्यों ना उसके पहले थोड़ा फ्यूचर्स के बारे में एक रिकैप ले ले, क्या बोलता है पब्लिक, है ना। सो फ्यूचर्स बेसिकली एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जहाँ पे again all the contracts are based on your predictions. ठीक है, आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा, आपको लग रहा है आप मार्केट ऊपर जाएगा, आपको डर है कि मार्केट नीचे जाएगा तो मैं हेज कर लूँ, आपको डर है कि मार्केट ऊपर गया तो मुझे डर है, तो it is based on predictions and fear. ठीक है ना, याद रखना, market is based on two things, market is based on two things only, that's it. दुनिया का हर इन्वेस्टर आपको ये बताएगा, market is based on two things, one predictions and दूसरा डर, फियर, जिसको अपन बोलते हैं। सो, ये दो चीजों के ऊपर अपना मार्केट बेस्ड है एंड इसी के ऊपर अपना CURRENCY FUTURES बेस्ड है, प्रिडिक्शन एंड फियर के ऊपर। Prediction that the market may go up, prediction that a fear that the market may go down. बस ले लो CURRENCY FUTURES। सो CURRENCY FUTURES में दो चीजें होती है यहाँ पे, एक होता है लॉन्ग फ्यूचर्स, एक होता है शॉर्ट फ्यूचर्स। क्या मुझे कोई बताएगा इसका मतलब? सो लॉन्ग फ्यूचर्स का मतलब होता है आज मैंने फ्यूचर्स बाय किया है, ठीक है। अब यहाँ पे सपोज मैंने बाय किया लॉन्ग फ्यूचर्स थ्री मंथ्स, तो तीन महीने बाद का जो मुझे प्राइस एक्सपेक्टेड है उस बेसिस पे मैंने लॉन्ग किया है फ्यूचर्स से एट रुपीज वन जीरो फाइव जीरो, ठीक है। अब मैं अगर कोई चीज लॉन्ग कर रहा हूँ ना, तो I am expecting the market to go up, I am expecting the market to go up. तो लेते हैं एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं कि लॉन्ग का मतलब क्या होता है, शॉर्ट का मतलब क्या होता है। आइए, ठीक है। सो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि लॉन्ग जाएगा मार्केट, फ्यूचर्स लॉन्ग होगा, मतलब मैं बाय कर रहा हूँ फ्यूचर्स। सो इसमें ठीक है, मैंने कितने पे बाय किया, से टुडे, आज मैंने बाय किया at the rate rupees one zero five zero, at the rate rupees one zero five zero मैंने लॉन्ग फ्यूचर्स किया।
ठीक है, सो लॉन्ग कर रहा हूं मतलब मैं बेसिकली उसको बाय कर रहा हूं। तो मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूं, मैं एक्सपेक्ट करता हूं market to go up, expect market to go up. दूसरा और एक चीज मैं क्या बता रहा हूं आपको पता है क्या, इसमें फ्यूचर्स में कभी भी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करना होता है, याद रखना। किसमें? फ्यूचर्स में position always squared up, position always squared up. समझ में आ रहा है आपको एवरीबॉडी, यस और नो? सो इस हिसाब से काम आपका होता है, इस हिसाब से काम आपका होता है। क्या? Expect the market to go up, position always squared up, done. अब ये मैंने टुडे ले लिया, से आज है फर्स्ट जैन, ये पोजीशन मैंने आज ले लिया। अब तीन महीने बाद समझो मैंने तीन महीने का लिया था, थर्टी फर्स्ट मार्च का लिया था। अब दो बातें हो सकती है थर्टी फर्स्ट मार्च को, भाई जैना जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही हुआ हो। सो थर्टी फर्स्ट मार्च को दो बातें हो सकती है, जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही हुआ हो या वैसा ना हुआ हो। अगर यहाँ पे अब थर्टी फर्स्ट मार्च को फ्यूचर्स गया टू वन जीरो नाइन जीरो या गया टू वन जीरो वन जीरो, तो बोलो क्या होगा एफ ए सिचुएशन में? सो, अगर वन जीरो नाइन जीरो के ऊपर जाता है देन इन दैट केस बोलो क्या होगा? We wanted the market to go up और मार्केट ऊपर गया है। सो, अब अपन पोजीशन स्क्वायर ऑफ करेंगे। सो पोजीशन स्क्वायर ऑफ कैसे करते हैं? जब आपने लॉन्ग फ्यूचर्स किया है तो पोजीशन कभी भी शॉर्ट फ्यूचर्स करके होगा। शॉर्ट का मतलब होता है सेल। अब आप मुझे बताओ नट शेल में क्या हुआ? आपने लॉन्ग फ्यूचर्स ऑलरेडी किया था, कितने का? वन जीरो फाइव जीरो का। आपने अभी शॉर्ट फ्यूचर्स किया है, कितने का? वन जीरो नाइन जीरो का। तो आप मुझे बताओ आपको क्या हुआ है? आ, आपको गेन हुआ है कितने का? फोर्टी रुपीज का गेन हुआ है। भरत वन जीरो नाइन जीरो का प्रॉफिट नहीं है, गेन फोर्टी रुपीज का ही है। Are we clear everybody till here? And इसके जगह पे अगर वन जीरो वन जीरो हुआ then in that case obviously मेरे को चाहिए था मार्केट ऊपर जाए, बट ऊपर नहीं गया है, तो मैं क्या करूंगा? मैं एक्सरसाइज करूंगा ही नहीं मेरे फ्यूचर्स को। एम आई राइट एवरीबॉडी? तो मैं मेरे फ्यूचर्स को एक्सरसाइज करूंगा ही नहीं। क्या समझ में आ रही है आपको बातें? Absolutely clear? Any doubts anybody? Hmm, हम्म, तो भरत, मार्केट अगर ऊपर गया तो फायदा, और अगर मार्केट नीचे गया तो I will not exercise the future. Okay, everybody से ओके, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। कौन कौन कौन? Everybody, I want everybody to answer. And मेरे पास सबका जवाब आ गया है ओके। अरे ऐसे कैसे ओके बोल रहे हो यार तुम लोग, सो रहे हो क्या भाई? यहाँ पे ऑप्शन नहीं है आपके पास कि I will not exercise, I will exercise. ये फ्यूचर्स है, यहाँ पे पोजीशन ऑलवेज स्क्वेयर्ड अप होता है। तुम्हारे को मैंने ट्रिक किया और तुम लोग ट्रिक हो गए। ओ बॉय, अबे समझे? हाँ हाँ यार, यहाँ पे आपको शॉर्ट करना ही पड़ेगा, अपने पिताजी का राज नहीं चलेगा यहाँ पे। सो कुछ भी हो जाए आपको आपका पोजीशन स्क्वायर अप करना ही पड़ेगा। शॉर्ट फ्यूचर्स आपको यहाँ पे करना ही पड़ेगा बरखुरदार। सो आपने अगर लॉन्ग फ्यूचर्स किया हुआ है 1010 पे, आपको शॉर्ट फ्यूचर्स करना ही पड़ेगा। Get that straight in your head. तो 80 का लॉस हुआ है तो हुआ है। और हाँ, ये अब दीप, दीपसा अब बोल रहा है दीपांशु सर ऑप्शन वाला केस तो ऑप्शंस में होता है, इसमें नहीं होता है। अब तक तू क्यों नहीं बोला रे? जब मैं 5 बार पूछा ओके ओके ओके, तब तक कोई नहीं बोला, तब तक सबने ओके बोला है। अब दीपसा बोल रहे हैं ऑप्शन लेने का नहीं तो ऑप्शन में होता है। आहा। ए गाइस अभी क्लियर याद आया क्या? जंग लग गया है तुम्हारे दिमाग को, मुझे दिख रहा है ये बात। हम्म, करेक्ट, डन। चलो, सो ये सीन था मेरा in relation to futures long and short. ठीक है, सपोज मैंने अगर शॉर्ट फ्यूचर्स किया है तो अच्छा एग्जाम टेंशन का इफेक्ट, ओके ओके फिर ठीक है। समझो मैंने शॉर्ट फ्यूचर्स किया है तो, तो याद रखना शॉर्ट फ्यूचर्स का मतलब होता है सेल करना। अगर सेल करना इसका शॉर्ट फ्यूचर्स का मतलब होता है तो मैं क्या करूँगा, today short future at rupees same 1050, ठीक है। अब आगे देखो, expect the market to go down. आप जब कोई भी चीज को याद रखना, आप जब कोई भी चीज को शॉर्ट कर रहे हो तो you expect the market to go down, ठीक है। अब now when you are expecting the market to go down, now when you are expecting the market to go down, देखते हैं क्या होता है सिनारियो में। और याद रखना दूसरी चीज, position should always be squared, position should always be squared up. तो अगर यहाँ पे शॉर्ट फ्यूचर्स किया है तो आप लोग एंड में क्या करोगे, स्क्वायर अप कैसे करोगे, लॉन्ग फ्यूचर्स करके। ध्यान रखना एक बात, ठीक है। अब दो बातें हो सकती है, या तो मार्केट चले गया 1090 पे, या मार्केट चले गया 1020 पे। दोनों सिचुएशन में क्या होगा, समझो 1020 पे की गया और मैं तो चाहता ही था मार्केट नीचे जाए, देन इन दैट केस क्या करेंगे अपन, so we will say short futures. कितने पे शॉर्ट फ्यूचर्स तो अपन ने 1050 पे लिया हुआ है, तो अब अपन इसको स्क्वायर ऑफ करेंगे एक्सपायरी डेट पे विद 1020। लॉन्ग का मतलब होता है बाय, शॉर्ट का मतलब होता है सेल। तो आपने कोई चीज बाय की है 1020 में, माइनस बाय मतलब पैसा गया, शॉर्ट या सेल किया 1050 में, शॉर्ट किया है मतलब पैसा आया, तो कहना है इससे 30 रुपीज आपको मिल गया, ये 30 रुपीज आपको मिल गया, ये क्या हो गया, ये हो गया गेन। Are we clear everybody? ठीक है, डन। और सामने दूसरा सिचुएशन देखो, और सामने दूसरा सिचुएशन देखो। दूसरा सिचुएशन क्या है, आपने शॉर्ट फ्यूचर्स किया हुआ है, मतलब कितने पे, 1050 पे। अब मार्केट टुडे शॉर्ट फ्यूचर्स कर दिया है, अब मार्केट 1050 से ऊपर चले गया, तो I will not exercise the future. Okay done. So क्या आप लोगों को याद आ गया फ्यूचर्स?
क्यों Bharat? I will not exercise the future. हाँ, अब सबका आंसर आ रहा है, नहीं सर 40 का लॉस सर एक्सरसाइज तो करना ही पड़ेगा, अपने पिताजी का राज नहीं चलेगा यहाँ पे। Exactly the point guys, futures में तो आपको स्क्वायर ऑफ करना ही पड़ेगा ना बेटा। हाँ हाँ हाँ, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है, अब याद आ गया सब, चलो गुड। तो वापस से आप क्या करेंगे, लॉन्ग फ्यूचर्स 1090 पे कोई चीज बाय की है माइनस, कोई चीज सेल की है plus, you will get a loss of 40 पर कॉन्ट्रैक्ट। इतना आप लोग को याद आया? Yes, very good. Square off exercise mandatory है, मैंडेटरी। डन। अब फ्यूचर्स आ गया है, इसमें मिलाएँगे करेंसी का तड़का तो बनेगा CURRENCY FUTURES। ये CURRENCY FUTURES यूजुअली लोगों की नींद उड़ा देता है, बट आप आम जनता नहीं है, आप हमारे स्टूडेंट हैं, तो क्या आपको लगता है आपकी नींद उड़ने देंगे हम इस CURRENCY FUTURES में? जरा भी नहीं। आपको मुझे खाली देने हैं, अ, 20 मिनट, दैट्स इट। और फिर बाद में देखिए आप इस CURRENCY FUTURES में चैंपियन ना बन जाए तो नाम बदल देना अपना, मेरा नहीं। चलो, so now we are going to start finally with futures. अब अपने को समझ में आ गया है, उसको अपन ने टिक मार दिया। इसमें अपन मिलाएँगे क्या? करेंसी का तड़का। जब इसमें करेंसी का तड़का मिलेगा तो ये क्या बन जाएगा, दोनों मिलके ये बन जाएगा CURRENCY FUTURES। और कोई भी, कोई भी फ्यूचर्स ट्रांजैक्शन में एक ही चीज सबसे इंपॉर्टेंट होती है, एक ही चीज खाली, and that is to determine short करना है या लॉन्ग करना है। पब्लिक इधर ही घूम जाता है, एंड अगर आप इधर घूम गए तो गेम ओवर हो जाएगा। ठीक है, सो आप यहाँ पे ना घूमे, आप यहाँ आए किस लिए? आप बोलेंगे आपने बुलाया इसलिए, तो आए हैं तो काम भी बताइए। अरे बाबा पहले जरा आप मुस्कुराइए, मुस्कुराने की ना कोई बात है। बात है, ये बात है कि मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे एक ऐसा डायग्राम रेडी किया है जिसके बाद आप एक मिनट में पहचान जाएँगे कि आपके क्लाइंट को लॉन्ग करना है या शॉर्ट करना है। एंड मेजॉरिटी पब्लिक का प्रॉब्लम ही उधर आता है कि वो यही फाइंड आउट नहीं कर पाता है कि साला फ्यूचर्स में लॉन्ग करना है या शॉर्ट करना है, फ्यूचर्स में लॉन्ग करना है या शॉर्ट करना है।
समझ रहे हैं? एक मिनट, खाली एक मिनट में आपको ये बता देंगे। और अगर ये स्टेप वन आ गया, step two, step three, step four भी मैंने दिया है, बच्चा भी कर लेगा, बच्चा भी, छोटा सा बच्चा, छोटी बच्ची हो गया, वैसा बंदा भी ये चीज कर लेगा। एंड इतना सिंपल है। बट पब्लिक कहां पे प्रॉब्लम में आ जाता है? पब्लिक कहां पे प्रॉब्लम में आ जाता है? पब्लिक यही चीज में प्रॉब्लम में आ जाता है कि उसको ध्यान में ही नहीं रहता है करना क्या है हमारे को, लॉन्ग करना है या शॉर्ट करना है। उसके लिए आपके पास है ये टेबल, आपको खाली ये टेबल को फॉलो करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलो लेट्स स्टार्ट गाइस, ठीक है, चलो आ जाओ। अब ऑन दैट नोट कैसे आइडेंटिफाई करना है आपको? सो, आपको देखना है कि आपका जो क्लाइंट है वो इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है। दिमाग लगाओ, अगर वो इंपोर्टर है, ठीक है, सपोज मैंने फॉर एग्जांपल ये मशीनरी इंपोर्ट किया, तो अगर मैं इंपोर्टर हूं तो मेरे पास ये मशीनरी आ गया है, अब मेरे को उसको फॉरेन करेंसी में पेमेंट करना है, बराबर है। तो अगर मेरे को उसको पेमेंट करना है फॉरेन करेंसी में, तो मेरे पास तो फॉरेन करेंसी होना चाहिए भाई, मेरे पास तो फॉरेन करेंसी है नहीं, अपन तो इंडिया के आदमी है, अपने पास तो इंडिया का करेंसी रहेगा, तो मुझे बैंक में जाके फॉरेन करेंसी क्या करना पड़ेगा, बाय करना पड़ेगा। ये समझ में आता है आपको? बोलो ना यार। हम्म, ठीक है। अब अगर मैं एक्सपोर्टर हूं, समझो, अब अगर मैं समझो एक्सपोर्टर हूं, गाइस मुझे इंटरैक्शंस चाहिए एवरीबॉडी। हाँ, अगर इंटरैक्शन नहीं आएगा, तुम लोगों का कम्युनिकेशन नहीं आएगा, तो मैं ना चुपचाप रिकॉर्डेड लेक्चर दे दूंगा, फिर देख लेना रिकॉर्डेड लेक्चर। क्या मतलब है, लाइव तुम लोग आए हो उसका। हाँ गुड। सो दूसरा, अगर मैं एक्सपोर्टर हूं और मैंने ये मशीनरी एक्सपोर्ट किया है, तो अब मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि मेरे पास फॉरेन करेंसी आएगा। फॉरेन करेंसी मेरे पास आ गया, बट वो फॉरेन करेंसी मैं जाके दुकान वाले को दूंगा तो वो मेरा ये फॉरेन करेंसी लेगा क्या? द आंसर इज नो। तो वो लोकल करेंसी लेगा, तो मुझे ये फॉरेन करेंसी को कन्वर्ट कराना पड़ेगा इन लोकल करेंसी, मतलब बैंक में जाके बेचना पड़ेगा ये करेंसी, बैंक में जाके बेचना पड़ेगा ये करेंसी। तो जो मेरा एक्सपोर्टर है वो क्या करता है, सेल करता है फॉरेन करेंसी। समझ में आया एवरीबॉडी? यस और नो? यस सर, समझ में आ गया। डन। अब मेरे को देखना है कि मेरा जो CURRENCY FUTURES का कॉन्ट्रैक्ट है वो कौन से करेंसी में डिनोमिनेटेड है, ठीक है। सपोज इंडिया और यूएसए वाले का डील चल रहा है, सपोज इंडिया वाले ने यूएसए वाले को कुछ बेचा एक्सपोर्टर, या यूएसए वाले ने इंडिया वाले को कुछ बेचा, इंडिया वाला इंपोर्टर। तो अगर ऐसा कोई डील चल रहा है देन इन दैट केस आपको देखना पड़ेगा आपका जो इंडिया वाला क्लाइंट है आपका जो इंडिया वाला क्लाइंट है वो इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है, वो आपने देख लिया क्या भाई आपका वो इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है। उसके बाद आपको ये चेक करना है कि CURRENCY FUTURES का कॉन्ट्रैक्ट कौन से, अ, करेंसी में है। CURRENCY FUTURE का कॉन्ट्रैक्ट अगर फॉरेन करेंसी में, एफसी का मतलब होता है फॉरेन करेंसी बेटा, अगर वो फॉरेन करेंसी में है तो आप लॉन्ग फ्यूचर्स करेंगे, और अगर ये डोमेस्टिक करेंसी में है then in that case, sorry, अगर ये डोमेस्टिक करेंसी में है तो आप शॉर्ट फ्यूचर्स करेंगे, तो आप शॉर्ट फ्यूचर्स करेंगे। समझ में आया एवरीबॉडी? बोलो बोलो, टेल टेल, डन, क्लियर? ठीक है। अब question में देखना है अपने को कौन सी चीज कहां पे है और अप्लाई करना है। question आपको देगा इंपोर्टर कौन, एक्सपोर्टर कौन। अपना भाई इंपोर्टर है तो अपने को देखने का भाई CURRENCY FUTURE कॉन्ट्रैक्ट कौन से, अ, करेंसी में है, फॉरेन करेंसी में, डोमेस्टिक करेंसी में, वो देख लो एंड काम हो गया। चलो आओ एक question उठाते हैं आपके आईसीएआई मॉड्यूल का और क्यों ना उसमें से सम को सॉल्व करने की कोशिश करें। तो जैसा कि आप सबके पास ऑप्टिमाइज होगा तो क्यों ना आप लोग ये ऑप्टिमाइज खोले और इसका ये question पिकअप करें। Come on everybody, question number 25 from the optimized and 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 question number 25 from the module. तो आईसीएआई का मॉड्यूल में जो question नंबर है आपके भाई की बुक में भी सेम question नंबर है, ताकि आपको एक संतुष्टि रहे दैट यस मॉड्यूल पूरा ढंग से कवर हो रहा है। वही चाहिए ना आपको, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, है ना। चलो सो आ जाओ इस question के ऊपर। आपको मॉड्यूल खोलने की या लेने की जरूरत ही नहीं है, बट जस्ट क्रॉस चेक करवा रहा हूं। ओके आइए अब इस question को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सौम्या जी क्या लिख रही हैं? ओके आगे देखते हैं। EFD Limited is an export business house. The company prepares all its invoice in customers' currency. Its debtors of US dollar 1 crore is due on April 1, 2015. Hold करो, रुक जाओ, रुक जाओ। जो आपका क्लाइंट है EFD Limited, वो क्या है? इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है? बोलो ना, बोलते क्यों नहीं? आपका जो क्लाइंट है वो क्या है? वो इंपोर्टर है या एक्सपोर्टर है बेटा?
EFD limited. EFD limited क्या है सर? ईएफडी लिमिटेड एक्सपोर्टर है, तो इधर आपने टिक मार्क कर दिया, इधर आपने टिक मार्क कर दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब दूसरा चीज आपको क्या आइडेंटिफाई करना है कि CURRENCY FUTURE CONTRACT कौन सी, CURRENCY FUTURE CONTRACT। हाँ, अब सेकेंड चीज आपको फाइंड आउट करना है कि CURRENCY FUTURE CONTRACT कौन से करेंसी में है। आइए question को पढ़ते हैं। चलो, market exchange information as on 2015 January is given. Spot का रेट दिया हुआ है। अब यूजुअली रेट होता है one dollar is equal to, यहां पे इन्होंने क्या दिया हुआ है, डॉलर किस हिसाब से रेट दिया हुआ है देखो, स्पॉट 0.016667, बराबर है। ये क्या तरीके का रेट हुआ, कैसा रेट हुआ ये? ये रेट हुआ one rupees is equal to dollar 0.016677। समझ में आई बात एवरीबॉडी? एवरीबॉडी को बात समझ में आई क्या? वीक करेंसीज बेस, वाह भरत, दिल जीत लिया इस बंदे ने मेरा आज ये वर्ड लिख के। सही बोला, एकदम सही बोला तू। चलो done. 1 month forward, one three month forward, समझ में आ गया? आ गया सर। अब CURRENCY FUTURES, तो देखो, अच्छा मैं क्या बोल रहा हूं, आज अपन लोग क्यों मिले हैं, क्या कर रहे हैं अपन लोग, क्या करने के लिए मिले हैं? फॉरवर्ड्स करने के लिए मिले हैं या फ्यूचर्स, CURRENCY FUTURES करने के लिए मिले हैं? फॉरवर्ड करने, अ, फ्यूचर्स करने के लिए मिले हैं। तो फिलहाल इस question में फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से भी करना है और बोलते हैं नॉट हेजिंग द रिस्क, मतलब 3 महीने बाद जो उसका स्पॉट होगा उसके ऊपर देखा जाएगा। वो बोलता है भाई हम ऊपर वाले के भरोसे पे बैठे हैं यहाँ पे, तो कोई बात नहीं, नॉट हेजिंग द रिस्क का भी आपके पास ऑप्शन है। तो फर्स्ट एंड थर्ड ऑप्शन आप सॉल्व कर लेंगे खुद से, उसके लिए तो आपको मेरी जरूरत नहीं है। बट ये जो बीच का है, that is what we will solve today using CURRENCY FUTURES। अब अपना जो फॉर्मेट था उसमें अपन लोग एक कदम आगे बढ़ चुके हैं। एक्सपोर्टर क्या करेगा? सेल फॉरेन करेंसी करेगा, वो समझ में आ गया। अब अपने को लास्ट चीज निकालनी है, फ्यूचर करेंसी कॉन्ट्रैक्ट कौन से, अ, करेंसी में है, वो आप लोग को निकालना है। question को मैं रीड कर रहा हूं, जैसे ही मिलेगा आपको बजर बजाना है, ठीक है। स्टार्ट करता हूं। CURRENCY FUTURES rates दिया हुआ है, contract size rupees two four eight one six nine seven five, One month, three month rate दिया हुआ है, इनिशियल मार्जिन दिया हुआ है, इंटरेस्ट रेट इन इंडिया दिया हुआ है। On April 1, 2015, the spot rate is UNR ISD, ISD, sorry, USD INR 0.016136 and for currency futures is 0.016134. आप लोगों को डिटरमाइन करना है करेंसी फ्यूचर्स, आप लोगों को डिटरमाइन करना है इस question में करेंसी फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट कौन सी करेंसी में है। Your time starts now. Read करो question को ध्यान से, बोलो, I am waiting. Question है आप लोग के सामने, सोचो। Currency futures contract, my question is currency futures contract कौन सी करेंसी में है? बोलो बोलो, टेल टेल। महक का आंसर आ चुका है, Arushi, Rupal, Mir, Bharat, others, everybody come on, शाबाशे, कम ऑन, शाबाशे। जे बात तो सब लोग का एक ही आंसर आया है सर, एकदम बैठा बैठा दिख रहा है दैट करेंसी फ्यूचर्स का जो कॉन्ट्रैक्ट है that is in INR Indian rupees. क्या ये सही है? क्या ये कॉन्ट्रैक्ट इंडियन रुपीज में है? The answer is yes. आ जाओ, आ जाओ, करेंसी कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर अपना इधर एक्सपोर्टर आइडेंटिफाई कर लिया था, करेंसी कॉन्ट्रैक्ट कौन से करेंसी में है? ईएफडी। ईएफडी कहना इसे इंडिया का आदमी है भाई, ये, ये, ये ईएफडी कंपनी है, अपना, अपना क्लाइंट कौन है? ईएफडी। ईएफडी इंडिया का आदमी है, is an export business house, company prepares invoice in customers currency, बाहर मतलब डॉलर वाले का, तो अपना, अपन तो इंडिया वाले हैं ना भाई, तो इंडिया वाले जो है वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं यूएसए को, तो अपन इंडिया वाले हैं, तो इंडिया वाला जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है वो रुपीज में है, तो कहना इससे डोमेस्टिक करेंसी में है कॉन्ट्रैक्ट साइज, बोलो ना। तो मैं यहाँ पे बोलता हूँ अगर करेंसी कॉन्ट्रैक्ट डोमेस्टिक करेंसी में है तो आपको क्या करना है? लॉन्ग फ्यूचर। समझ में आ गया? ये आपको कोई नहीं बताएगा, आपके भाई के अलावा ये आपको कोई नहीं बता पाएगा, बट अब एकदम सिंपल हो गया आपके लिए।
समझे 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 कि नहीं? बोलो बोलो, टेल टेल। अभी इन शॉर्ट कोई भी question आए CURRENCY FUTURES का, लॉन्ग करना है या शॉर्ट करना है, क्या ये आप लोग डिटरमाइन कर लेंगे? गाइस लॉन्ग करना है या शॉर्ट करना है, क्या ये आप लोग डिटरमाइन कर लेंगे? बरखुरदार, बस यही तो चाहिए। Done, easy peasy lemon squeezy, बोलो ना। डन, बस अब स्टेप वन अपना कंप्लीट हो गया। और जैसा मैंने बोला था सबसे इंपॉर्टेंट है ना, मजाक नहीं कर रहा हूं, ये स्टेप वन ही है। पब्लिक को तकलीफ स्टेप वन में ही आता है। आप लोग का स्टेप वन क्लियर हो गया। अब चलेंगे अपन लोग स्टेप टू के ऊपर। तो यहां पे मैं जब ये question को स्टार्ट कर रहा हूं, question 25 ICAI, मैं यहां पे लिखूंगा EFD Limited is an exporter and futures contract, futures contract is in domestic currency. ठीक है, therefore we will long the futures contract. Exam में ऐसे लिख कर आने का, एग्जाम में अपना जो टॉप सीक्रेट है वो किसी को बताने का नहीं कि अपन लोग का पास तो फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट इंस्टीट्यूट ने तो दिया नहीं है, तो अपना है, तो इंस्टीट्यूट को बताने का नहीं, इंस्टीट्यूट के एग्जामिनर को नहीं, अरे वाह क्या बंदा है यार, एकदम सही सॉल्व कर रहा है। ठीक है, स्टेप वन आ गया, सब लोग का यस है स्टेप वन पे, डन। अब चलेंगे अपन लोग स्टेप टू पे। नेक्स्ट है calculate the number of futures contract to be bought और सोल्ड। क्या तुम लोग को ये चीज याद है? आई मीन पता है that futures contract is always transacted in lots, correct, in lots. तो अगर से फॉर एग्जांपल एक रिलायंस का फ्यूचर खरीदने को जाओगे ना मार्केट में, तो एक लॉट के अंदर ऑलरेडी 100 रिलायंस का शेयर्स होगा। ठीक है, so by default you are purchasing a lot, मतलब 100 रिलायंस शेयर्स। तो छोटा बात करता ही नहीं है फ्यूचर्स वाला, गेम बड़ा हो तभी फ्यूचर्स करने का, वरना यहां से जाओ, तुम्हारा काम नहीं है। <laughs> समझ रहे? तो वैसा सीन है। So calculate the number of futures contract to be bought और सोल्ड।
चलो अब, अब कैसे फाइंड आउट करेंगे ये number of futures to be bought और सोल्ड? अपने पास यहाँ पे रेडीली अवेलेबल है क्या कि कितने futures contract, number of future contract to be bought और सोल्ड, कितने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मेरे को खरीदने पड़ेंगे सो दैट मेरा काम हो जाए। तो देखो क्या बोला है, total amount to be received और paid which is your transaction value. आप लोग को इस question में मुझे देख के बताना है ट्रांजैक्शन वैल्यू कितना है। Transaction value, can I से ट्रांजैक्शन वैल्यू इतना है 100 लैक्स का, 100 लैक्स यूएस डॉलर। कोई करेंसी कन्वर्जन वन्वर्जन का भी झंझट मत करो। कौन से करेंसी का है? मेरा यूएस डॉलर का है। यूएस डॉलर मेरे को मिलने वाला है आज से 3 महीने बाद। तो मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट है, ट्रांजैक्शन वैल्यू है, मेरा जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है वो कौन सी, आई मीन वो कितने का है, वो है यूएस डॉलर 100 लाख। समझ में आ गया एवरीबॉडी? यस सर, चलो done. So first step, first step calculate number of contract, ठीक है। तो आप बोलेंगे कि भाई देखो कितने कॉन्ट्रैक्ट चाहिए, तो भाई जितने मेरे पास है, तो मैं आपको एक, चलो एक एग्जांपल देता हूं, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, सुनो। मेरे को 25,000 रुपए मिलने वाले हैं, 25,000 रुपए मेरे को मिलने वाले हैं, ठीक है। एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर 5,000 रुपए जितने वैल्यू का शेयर्स है, आप मेरे को बताओ मुझे कितने कॉन्ट्रैक्ट्स लेने चाहिए, सोच समझ के बताना। मेरे को 25,000 रुपीस को हेज करना है, ठीक है। एक कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू है 5,000 रुपया, तो आप मेरे को बताओ मुझे कितने कॉन्ट्रैक्ट्स लेने चाहिए कि मेरा ये पूरा का पूरा जो, अ, पैसा मिलने वाला है वो हेज हो जाए। बताओ, सोच समझ के बताओ, कोई गाई नहीं, बोलो बोलो बोलो, चल चल। Everybody with the correct answer 5। कैसे आया 5? Can I से टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू या transaction value divide by total transaction value divide by, किसके साथ डिवाइड किया आप लोग ने, किसके साथ डिवाइड किया, बोलो बोलो, चल चल, कि भाई एक कॉन्ट्रैक्ट का साइज कितना है उसके साथ, बराबर है। ये देखो मेरा फॉर्मेट भी यही बोल रहा है आपको, total amount to be received और पे transaction value divide by value of one contract. एक सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो, समझ में आ रहा है एवरीबॉडी? डन डन। सो आओ इधर निकालने की कोशिश करते हैं नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। तो मेरा सबसे पहले ट्रांजैक्शन वैल्यू कितना है, डॉलर हंड्रेड लैक्स, ठीक है, डिवाइड बाय Divide by hundred lakhs का मेरे को फ्यूचर्स में हेजिंग करना है, उतना मेरे को डॉलर आने वाला है। डिवाइड बाय एक कॉन्ट्रैक्ट साइज कितना है, question में दिया हुआ है भाई, एक कॉन्ट्रैक्ट साइज कितना है, two four eight one six nine seven five rupees two four eight one six nine seven five. समझ में आया? ठीक है। अब एक डॉलर है, एक रुपीज है, क्या इन दोनों का मेल मिलाप हो सकता है भारतीय संस्कृति के हिसाब से? The answer is no, no intercaste marriage. तो अब अपन को क्या करना पड़ेगा, दोनों में से एक को करेंसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब ये जो है ना फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट, ये आप या मैं बनाते हो या स्टॉक मार्केट बनाता है? ये फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट कौन बनाता है, आप या मैं बनाते हो या अपना क्लाइंट बनाता है या स्टॉक मार्केट बनाता है? स्टॉक मार्केट बनाता है। तो ये फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट को आप या मैं टच कर सकते हैं क्या? नहीं, ये अपना हाथ में नहीं है। तो अपने हाथ में कहना इससे ये डॉलर है, ये डॉलर दस लाख हंड्रेड लाख जो भी है, ये डॉलर वन करोड़ अपने पास आएगा, क्या इसको अपन लोग फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट की करेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं? हाँ। सो कभी भी ट्रांजैक्शन वैल्यू अगर फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट के करेंसी में ना हो तो कन्वर्ट कर दो। तो कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे आपको क्या लेना पड़ेगा, तो वो देखो उसके लिए एक नोट दिया है आपको, यहाँ पे नोट आपको पढ़ना है। If amount received in dollar and futures contract is in rupees, then convert the dollar into rupees using future currency transaction trading on spot date of respective duration. मतलब अगर थ्री मंथ्स फ्यूचर्स है तो थ्री मंथ्स फ्यूचर्स लेना पड़ेगा, जो आज की तारीख में प्राइस दिया हुआ है। वो आप लोग मुझे सोच समझ के बताएँगे कि क्या रेट लेंगे ये नोट को पढ़ के। नोट क्या बोलता है कि आपको क्या लेना है, फ्यूचर करेंसी ट्रेडिंग रेट, आज का स्पॉट रेट नहीं, फ्यूचर का currency trading rate on spot of respective duration.
Correct, 3 month rate of currency futures. Very good, uh, Mahak ji. तो यहाँ पे अपन लोग लिख लेंगे 3 month currency futures which is 0.16118। क्या मैं सही बोल रहा हूं? आज का जनवरी 1 का ये इंफॉर्मेशन है, ये आज ध्यान रखना, आज जनवरी 1 है, अपन लोग को फर्स्ट अप्रैल मतलब 3 महीने बाद, जैन फेब मार्च, 3 महीने बाद मतलब फर्स्ट अप्रैल को अपने पास पैसा आने वाला है, डॉलर 100 लैक्स आने वाला है। कितने बाद? 3 महीने बाद, 3 मंथ्स लेटर। सो 3 मंथ फ्यूचर चाहिए अपने को आज की तारीख में। तो स्पॉट ट्रेडिंग डेट पे futures rate of that duration, समझी गुरु, which is 0.16118. So we will say convert at futures trading date, futures trading rate today at 3 month futures rate. Therefore, क्या दिया हुआ है? 1 rupees equal to dollar 0.16118, zero point one six one, sorry, zero point zero one six one one eight बराबर, और सामने मेरे पास डॉलर है कितना? 100 लाख, one hundred zero zero triple three. आपको बताइए मिल जाएगा yes the transaction value in rupees. बोलो बोलो चल चल कितना आता है? मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूं, आप लोग मुझे कैलकुलेट करके बताएंगे बच्चों। Come on everybody tell me, बोलो बोलो चल चल। Very good, thank you for the answers. It is rupees 62042437 1, 6204 24371, बराबर।
Okay, अब मुझे पता चल जाएगा कि मुझे कितने कॉन्ट्रैक्ट्स की जरूरत है। सो देयरफॉर स्टेप टू के हिसाब से number of contracts is equal to rupees six two zero four two four three seven one. बोलो डिवाइड बाय रुपीज कितना, two four eight one six nine seven five. समझ में आया? बोलो कितना हो जाता है, कितना कॉन्ट्रैक्ट चाहिए एज पर द पब्लिक। मैं कैलकुलेटर को यूज नहीं कर रहा हूं, पब्लिक मेरे साथ है। दो बोलो टोटल कितने कॉन्ट्रैक्ट्स की मेरे को जरूरत लगने वाली है? Absolutely correct, total I will require 25 contracts. क्या आपको चीजें समझ में आ गई? एनी क्वेश्चंस एनीबॉडी? बोलो बोलो, टेल टेल। नो, डन, परफेक्ट, ठीक है, डन। सो टोटल स्टेप टू भी मेरा हो गया है, 25 कॉन्ट्रैक्ट्स की मेरे को जरूरत लगने वाली है। अब स्टेप थ्री, स्टेप थ्री क्या बोलता है? आपको मार्जिन मनी देना पड़ेगा। मुझे एक बात बताओ, फ्यूचर्स में मार्जिन मनी होता है, वैसे ही ऑप्शंस में अपन क्या पे करते हैं सिक्योर करने के लिए, अपना राइट सिक्योर करने के लिए अपन लोग क्या करते हैं? Yes, we pay premium in options. वैसे ही यहाँ पे अपन लोग क्या पे कर रहे हैं? मार्जिन मनी, समझिए। सो मार्जिन मनी यहाँ पे फ्यूचर्स में पे होता है। तो कितना मार्जिन मनी पे करना पड़ेगा based on number of contracts? इसके लिए पहले नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स आप लोग के पास से निकलवा लिया। सो, कितना मेरे को नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स दिख रहा है यहाँ पे? सो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स है 25 contracts into initial margin per contract. अब ये इनिशियल मार्जिन जो है ना, इसमें भी तुम लोग को दो वेरिएशन दिखेगा। आप मुझे बताओ लॉजिकली आप कौन सा लोगे, वन मंथ वाला या थ्री मंथ वाला? आप कौन सा वाला मार्जिन लोगे, वन मंथ वाला लोगे या थ्री मंथ वाला लोगे? बोलो बोलो, चल चल। करेक्ट, द आंसर इज आप लोगे थ्री मंथ वाला, बिकॉज आपका ये फ्यूचर्स ही आप थ्री मंथ के लिए कर रहे हो। फर्स्ट जैन से लेके first April, Jan, Feb, March. Am I right everyone? ए समझो एवरीबॉडी? करेक्ट। सो मेरा अब सेकंड स्टेप हो गया है ना बेटा। अब मैं आ जाऊंगा थर्ड स्टेप के ऊपर। This is step three. Step three क्या बोलता है? बोलो बोलो, tell tell. Calculation of margin money amount.
Calculation of initial margin amount. What is that? Number of contracts, sir, 25 contract into, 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 into कौन सा लूंगा मैं, 17500 या 22500? सर 22500, क्योंकि अपना फ्यूचर ट्रांजैक्शन अपन 3 महीने फ्यूचर्स के लिए कर रहे हैं, तो मार्जिन मनी भी वही वाला लेंगे, सीधी सी बात है sir. So into 22500 पर contract. You will tell me the amount. Wait कर रहे हो क्या मेरा? बोलो जल्दी, बोलो बोलो, टेल टेल। हम्म, इट विल बी रुपीज क्या? 562,500. It will be rupees 562,500. Gotcha, everybody. Done. So ये मार्जिन मनी अपन लोग ने मार्केट को दे दिया, स्टॉक मार्केट को, और बोला चलो अब चालू भाई, अपना फ्यूचर्स फ्रीज हो गया है, ठीक है। अब एक्सपायरी पे, ठीक है, आपको पहले करना है, पहले भी कर सकते हो, बट ऑब्वियसली ये तो एग्जाम का सम है, तो एक्सपायरी पे अब आप क्या देखेंगे कि आपको फायदा हुआ या नुकसान। फ्यूचर्स में फायदा या नुकसान कब पता चलता है? अगर आपने लॉन्ग फ्यूचर्स किया है, इस क्वेश्चन में तो लॉन्ग ही करना था, तो आपने बाय कर लिया है, क्या रेट पे बाय कर लिया है? उस दिन का जो रेट था which was how much, I think 0.16118, बराबर है, इस रेट पे आप लोग ने बाय कर लिया है। अब अपना जब मैच्योरिटी होगा तो लॉन्ग फ्यूचर्स को स्क्वायर अप किससे किया जाता है? शॉर्ट फ्यूचर्स से। तो क्या आपके पास वो <clears throat> रेट अवेलेबल है जितने पे आपको शॉर्ट करना पड़ेगा? The answer is yes. On 1 April, बहुत अच्छी तरह से अभी ध्यान देना, we are now coming to the last step guys, we are coming to the last step. On 1 April spot rate was 0.016136, ठीक है, and currency future rate is 0.16134। तो आपने उस दिन पे इसको लॉन्ग किया था, वो आपने फर्स्ट जैन को इसको लॉन्ग किया था, आज आप इसको शॉर्ट करेंगे ये रेट पे और आपका ट्रांजैक्शन ऑफ फ्यूचर सेटल हो जाएगा। आपको बताना है इस ट्रांजैक्शन में मुझे गेन हुआ है या लॉस हुआ है। 2 मिनट दे रहा हूं, फटाफट सोच के बताओ क्या हुआ। बट क्या बोला मैं, समझ में आया तुम लोग को? लॉन्ग किया था अपन लोग ने, उस दिन पे 0.16118 का रेट था फॉर 3 मंथ्स फ्यूचर्स, तो मैंने फ्रीज कर दिया कि भाई 3 महीने तक मेरे लिए रेट यही रहेगा, वो है बाइंग रेट 0.16118 मेरे लिए यही रहेगा। अब मार्केट जैसे जैसे भी ऊपर नीचे होगा, मेरे को वो जो मार्केट का रेट चल रहा है उसके ऊपर शॉर्ट करना ही पड़ेगा। एंड 0.16, 0.016134 हुआ है मेरे एक्सपायरी डेट के ऊपर, and this gives me a लॉस और गेन वो तुम लोग मुझे बताओगे। I am waiting, I am waiting. Correct, it gives me a gain of zero point zero one one zero point एक दो तीन चार four zeros one six. Absolutely correct. So यहाँ पे अब मैं लिखता हूं, मैंने इसमें सीधा मैच्योरिटी से किया है, बट यहाँ पे अपन लोग एक और स्टेप ऐड कर सकते हैं, which will be calculation of gain और लॉस ऑन फ्यूचर। तो आपने स्पॉट डेट पे which is first Jan long किया था फ्यूचर्स को एट द रेट zero point zero one six one one eight पे, बराबर है। अब आप एक्सपायरी पे विच इज थर्टी फर्स्ट मार्च, या अभी अपने एग्जांपल में फर्स्ट अप्रैल है, आपको इसको स्क्वायर अप करना ही पड़ेगा जो भी रेट अवेलेबल है उसके ऊपर, and that is this, we will get a gain at the rate zero point zero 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 one six eight. समझू? समझ में आया क्या इतना? बस अभी फिलहाल बस, बाकी दिमाग मत लगाओ कितने का रुपीस का और डॉलर का कितने का क्या हुआ, वो सब बात की बात है। फिलहाल स्टेप बाय स्टेप जाएंगे अपन, चीजें बेसिक चीजें समझ ले, फिर उसको एडवांस लेवल पे लेके जाने का काम तुम्हारे भाई का है, ठीक है। चलो अब मैं आ रहा हूं मेरे लास्ट स्टेप के ऊपर, एंड दैट इज मैच्योरिटी के ऊपर मुझे क्या मिलने वाला है, that is what now I am going to discuss, and that is step five. Maturity पे क्या होगा मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले मैच्योरिटी पे आपको, आप एक्सपोर्टर है भाई, स्टार्टिंग में अपन लोग ने तो देख लिया था अपन कौन है, EFD limited is a exporter, तो अपने को तो डॉलर आएगा, अपने पास कितना डॉलर आएगा, 100 लाख डॉलर आएगा। एवरीबॉडी यस और no? So at maturity first step receive होगा अपने पास डॉलर 100 लाख, बराबर है। ये डॉलर का मैं क्या करूंगा, आप मुझे सोच समझ के बताओ। आपके पास डॉलर आ गया, ठीक है, आपके पास डॉलर आ गया, रियल हार्ड कैश आया डॉलर का, यस, 100 लाख डॉलर आ गया, क्या करोगे आप लोग उसका? लॉजिकली बताओ, कोई आंसर है, बोलो क्या करोगे इसका?
सीधी सी बात है, आप इसको जाके मार्केट में सेल करोगे, मार्केट में मतलब ऑथोराइज्ड डीलर के पास, बैंक के पास जाके आप सेल करोगे। ये डॉलर का आपको कोई वैल्यू नहीं है, इन द सेंस मतलब आपको रुपीस का जरूरत होता है। सो आप जाके सेल करोगे और रुपीस खरीद लोगे। क्या रेट है स्पॉट का ऑन फर्स्ट अप्रैल, जिस दिन पैसा आ रहा है उस दिन का रेट क्या है दिया हुआ है? द आंसर इज यस। कितना दिया हुआ है? On first April the spot rate is dollar zero point zero one six one three six. समझ गुरु? सो आप मेरे को बताइए क्या लिखेंगे यहाँ पे? ए, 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 वन टू नाइन कौन बोल रहा है? Arushi, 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 this is three months forward rate. अपन लोग ने फॉरवर्ड किया ही नहीं है, अपन लोग ने तो फ्यूचर्स किया है, तो फ्यूचर्स का तो अपन लोग कैसे सेटलमेंट करना है वो करेंगे। बाकी ट्रांजैक्शन क्या होगा, ये हंड्रेड लाख मेरे पास आएगा, ऑन द स्पॉट में जाके बैंक के में जाके दे दूंगा। गॉट इट गाइस, एवरीबॉडी, सबको समझ में आया ना क्या बोल रहा हूं मैं? सो, मैं जैसे ही बैंक में जाके दे दूंगा, I will receive rupees. So dollar converted converted to DC, domestic currency, at spot rate, कब का? ऑन एक्सपायरी। कितना है एक्सपायरी पे? 0.016136. So one dollar equal to 0.016136. Sorry, <laughs> काश ऐसा दिन आए जब अपन ये देख पाए, बट फिलहाल तो है दिस डॉलर। समझ में आ गया एवरीबॉडी? अब मैं बैंक के पास जाऊंगा और बोल दूंगा चल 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 बैंक मेरे पास पैसा है, चल मेरे को रुपीस दे दे। बैंक बोलेगा हाँ भाई तेरा रुपीस लेके जा। कितना रुपीस हुआ है उसका? Six one nine seven, as per public जो बोल रहे हैं वो मैं लिख रहा हूं, six one nine seven three double two seven six, छुट्टा माफ, three double two seven six eight. समझ गए? समझ में आया सबको? सो देखो मेरा अब नोट्स पे आ जाओ, क्या बोला है देखो मैंने, मैच्योरिटी डेट पे क्या करना है अपने को, रिसिप्ट और payment of foreign currency, foreign currency amount into spot rate of maturity date, foreign currency amount into spot rate of maturity date. इतना पैसा मेरे पास आ गया। फिर फ्यूचर्स को स्क्वायर ऑफ किया तो उधर से भी तो कुछ पैसा आएगा, आओ देखते हैं क्या आया। सो स्टेप फाइव का दूसरा पार्ट, Settling the futures, settling the futures. तो मैं बोलूँगा कि भाई मैंने लॉन्ग किया था, लॉन्ग द लश्कर, कितने पे लॉन्ग किया था? 0.16118। मैंने लॉन्ग किया था 0.016118 पे। आज के दिन मैं शॉर्ट कर रहा हूँ इसको फर्स्ट जैन फर्स्ट अप्रैल, आज के दिन मैं शॉर्ट कर रहा हूँ इसको zero point zero, uh, one six one three six पे, सॉरी अब, अब, अब सॉरी शॉर्ट कर रहा हूँ मैं, तो शॉर्ट तो CURRENCY FUTURE रेट पे करूँगा। CURRENCY FUTURE rate first April को कितना है? 0.16134। तो मैं शॉर्ट कर रहा हूँ 0.16134 पे, गेन मुझे मिल गया है, ठीक है। ये 0.16118 134 ये सब क्या है? ये सब डॉलर का रेट है। 1 rupees is equal to dollar 0.1667 या जो भी दिया है, 1 रुपीज इज इक्वल टू ये डॉलर है, ये डॉलर है, ये, ये, ये 1 rupees is equal to dollar है 0.016134। समझ रहे हो? तो ये सब क्या हुआ है मेरे को? डॉलर का जो भी गेन है वो यहाँ पे मेरे पास आ गया है, डॉलर विद योर परमिशन। तुम लोग ने जो लिखा है 0.00001 6। आर वी क्लियर एवरीबॉडी? बोलो बोलो, टेल टेल, डन, ठीक है। अब ये तो एक करेंसी के ऊपर हुआ है, ऐसा मैंने तो 25 लॉट खरीदा है भाई, एक लॉट नहीं 25 लॉट खरीदा है, इनटू 25 कॉन्ट्रैक्ट्स। एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना सारा पैसा था, 2 4 1 8 कुछ तो भी था। एक सेकंड, मैं, मैं, मैं आगे जाऊँ उसके पहले क्या ये समझ में आया आपको? इधर तक सब लोग साथ में हो मेरे? डन, कोई डाउट नहीं है किसी को भी, ठीक है। अब 25 कॉन्ट्रैक्ट और एक कॉन्ट्रैक्ट के पीछे कितना पैसा इन्वॉल्व था? Two four one eight, sorry, two four eight one six, two four eight one six nine seven five, two four eight one six nine seven five. तो इतना सारा पैसा अब अपने पास आ गया है। समझ में आया क्या एवरीवन? Got it? तो बोलो कितना आ गया है मेरे पास? करो ये मल्टीप्लाई करके बताओ। तो एक लॉट में हाँ इतने ट्रांजैक्शन कितना? Correct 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 correct.
तो ये मेरे पास आ रहा है डॉलर। भाई देखो बेस में ना डॉलर है यहाँ पे, तो एक रुपए के ऊपर कितना डॉलर कमाया, zero point zero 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 one six. So मैंने टोटल कमाया नाइन नाइन, मैं राउंड ऑफ कर रहा हूं, टू टू सेवन डॉलर। मैंने कमाया nine nine two two seven dollar total futures में मैंने कमाया nine nine two two seven dollar. पर याद रखना मेरे पास यहाँ पे सब रुपीस में, मैं इंडिया का आदमी हूं तो मुझे तो सब रुपीस में ही चाहिए, तो मैं बोलूंगा कि ठीक है भाई डॉलर में हो गया है, पर मैं इसको अभी इमीडिएटली कन्वर्ट करवा दूंगा। तो मैं जब इसको कन्वर्ट कराने जाऊंगा, जब मैं इसको स्पॉट में कन्वर्ट कराने जाऊंगा, स्पॉट का रेट मुझे मिलेगा one rupees is equal to, अब स्पॉट का रेट फर्स्ट अप्रैल को, करेंसी वाला नहीं, नॉर्मल स्पॉट का रेट कितना है zero point zero one six one three six, उस हिसाब से मैं यहां पे ले आऊंगा zero point zero one six one three six, zero point zero one six one three six. आपको बताना है अगर मुझे nine nine two seven dollar मिलते हैं इस बात पे तो मेरे को कितने रुपीस का गेन हुआ है। पब्लिक बोलता है सर रुपीस six one five two zero eight. समझ में आया एवरीबॉडी? मजा आ रहा है, है ना? शुरू मजबूरी में किए थे, अब मजा आ रहा है, बस सही है। कॉन्सेप्ट पकड़ के चलो आगे तक, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ट्रस्ट मी ऑन दिस। अभी भी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। अब सेटलमेंट हो गया है, जो मेरा इंपोर्टर था जिससे, जिसको मैंने एक्सपोर्ट किया था, उसने मुझे डॉलर भेजा, उसको मैंने बेच के मेरे पास रुपीज आ गया। मेरा जो CURRENCY FUTURES में मैंने ट्रांजैक्शन किया था उससे भी मुझे nine nine two seven dollar आया, ऑन द स्पॉट बेच के उसके भी मैंने रुपीज ले लिया। तो इतना मेरे पास पैसा ही पैसा होगा, इतना मेरे पास पैसा आ गया है। अब एक और चीज बचती है, वो है कि जो मैंने मार्जिन दिया था ना, उसका एक टाइम वैल्यू होता है, ठीक है ना, इंटरेस्ट कॉस्ट लगता है उसका। साढ़े पांच लाख रुपया अप्रोक्सीमेटली तीन महीने के लिए मेरा ब्लॉक लगा, हाँ, उसका क्या मेरे को मिलता था ना इंटरेस्ट, तो वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मेरा माइनस हो जाएगा, वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मेरा माइनस हो जाएगा। सो थर्ड स्टेप पे मैं कैलकुलेट करूंगा interest cost on margin money, on margin money. तो भाई साढ़े पांच लाख रुपया मेरा तुम लोग ने अटका दिया बैंक में, क्या उसका क्या मुझे क्या वो नहीं मिलेगा क्या इंटरेस्ट? कैसी बातें कर रहे हो यार। So interest cost on margin money कितना है?
So, यहाँ पे देखो 6.5% और 7% लिया है, क्या देंगे, क्या लेंगे? कभी भी जब आप बोरो करते हो, ठीक है ना, सज्यूम कि आपने यहाँ पे इन्वेस्ट तो नहीं किया है, ये तो आपने पैसा बोरो करके मार्केट में लगाया है, तो जब भी आप बोरो करते हो तो आप ज्यादा रेट पे बोरो करते हो, जब भी आप इन्वेस्ट करते हो तो कम रेट पे इन्वेस्ट करते हो। यही दुनिया का उसूल है बरखुरदार। So 7% borrowing rate will obviously always be higher because company के लिए वो एक इनकम है। सो एंड 6.5% कंपनी के लिए एक एक्सपेंस है। सो कंपनी बैंक के लिए 6.5% बैंक के लिए इन्वेस्टमेंट, आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, बैंक के लिए एक एक्सपेंस है वो। So expense will always be less than the revenue that you are going to earn. Our borrowing is their income, right? So 7%. So upon interest cost यहाँ पे कर लेंगे कैलकुलेट बेटा, क्या करेंगे कैलकुलेट? रुपीज, रुपीज कितना है, कितना है? Uh, फाइव, मेरे पास यहाँ पे है वो five sixty two five hundred, five sixty two five hundred, five sixty two five hundred, सात टके के हिसाब से तीन महीना तुमने मेरा अटका के रखा। बोलो बोलो कितना कितना आ रहा है? कैलकुलेशंस तुम्हारे हाथ में बेटा, अपना काम है कॉन्सेप्ट दिमाग में घुसाना, बाकी कैलकुलेटर पे गेम तुम लोग अच्छा खेलते हो हमसे। बोलो कितना आता है? Rupees nine eight four four. Okay, ये मेरे लिए एक कॉस्ट है, ये मेरे लिए एक इनफ्लो है, ये मेरे लिए एक इनफ्लो है। इनफ्लो और आउटफ्लो को मिक्स करके अपने को मिल जाएगा फाइनल अमाउंट, जिसको अपन बोलेंगे, because अपन एक्सपोर्टर है, it is our receipts, net receipts, net receipts कितना आ रहा है नेट रिसीप्ट? तो सबसे पहला डॉलर कन्वर्जन पे जो आया वो, ये देखो मेरा step one, sorry step one, receipt और पेमेंट ऑफ फॉरेन करेंसी, तो कितना आया है? तो उधर लिखने का अपने को receipt of foreign currency, but अभी तो अपन अपने उसमें कन्वर्ट कर चुके हैं तो वही ले लो सीधा अमाउंट, ठीक है, six one nine seven three double two seven six. इतना पैसा कभी देखा नहीं तो लिखने को भी थोड़ा डर लगता है, हाथ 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 ठक ठक करता है। अरे मेरा नहीं तुम्हारा, अपन ने तो देखा है। हाँ कितना? सिक्स, बोलो ना, six one nine seven three double two seven six. अरे क्लाइंट करे बाबा, मेरा नहीं। Six one nine seven three double two seven six. Done.
Next, gain on future settlement, gain on future settlement, बोलो कितना गेन हुआ है? 615208, सीधा लिख देने का भाई 615208। सर ये मार्जिन मनी का क्या होगा? मार्जिन मनी आपको रिटर्न मिल जाएगा, उसका टेंशन नहीं लेने का। मार्जिन मनी वो लोग ने खाली रख के रखा है कि भाई मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर नीचे हो गया तो इंस्टीट्यूट, मतलब इंस्टीट्यूट का स्टॉक मार्केट के पास कुछ पैसा रहना चाहिए कि आप उठ ना जाओ मार्केट से, इसके लिए बस, और कुछ नहीं है। एंड इंटरेस्ट कॉस्ट है तो इंटरेस्ट कॉस्ट है तो उतना माइनस हो जाएगा। आप वर्किंग नोट का रेफरेंस दे सकते हो उसमें 9844। Please everybody, I am waiting for your answer guys. कितना आ रहा है फाइनल नेट रिसीप्ट्स मेरे को? Net receipts using currency future as a hedge, using currency future as a hedge, बोलो कितना आता है? Yes, tell me guys on your calculators, your answer is. Uh, Priyal तेरा एक बार कैलकुलेशन चेक कर ले बेटा। चलो six two zero double three seven six four zero as per our calculators. छुट्टा माफ, तीस चालीस रुपया ऊपर नीचे आएगा, टेंशन मत लेना। इंस्टीट्यूट के आंसर से भी तीस चालीस रुपया ऊपर नीचे आएगा, टेंशन मत लेना, छुट्टा माफ। Six two zero double three seven six four zero. हाँ, with this we complete currency futures. अब CURRENCY FUTURES का कोई भी सामान है दौरे दुनिया का, आपके पास है हथियार, आपके पास है ये आपका मैजिक रिवीजन का CURRENCY FUTURES। खाली ये चार स्टेप आपको फॉलो करना है एंड आपका लाइफ सॉर्टेड है। कैसा लगा? 10 टू 12 मार्क्स इजीली, ये गारंटीड ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा 12 मार्क्स का। अब क्या आपको कोई टेंशन है CURRENCY FUTURES का? Do let me know, yes, in the comments everybody. कैसा लगा ये तरीका एंड क्या ये एकदम सिस्टमेटिकली दिमाग में सेट हो गया? फालतू में अपन लोग CURRENCY FUTURES FUTURES का इतना हुआ बना के रखे थे, but it's all manageable if steps are followed properly, if your mind is in place systematically अगर अपन लोग करते जाएँगे then in that case trust me answers आते जाएगा। तो पहले आपको समझना है मार्केट को समझना है, मार्केट दो चीज पे, प्रिडिक्शंस एंड फियर पे। आपने लॉन्ग फ्यूचर्स किया या शॉर्ट फ्यूचर्स किया, वो आपको सबसे पहले समझना जरूरी है। उसके लिए मैंने आपको एक स्टेप बताया है। अब मैं आपको लॉजिकली भी समझाऊंगा कि क्यों मैं ऐसा कर रहा हूं, ठीक है ना। ये, ये जो मैंने पूरा सिस्टम सेट किया है, इसको मैं लॉजिकली भी समझाऊंगा कि कैसे ये सिस्टम सेट हुआ है, ठीक है। एग्जाम टाइम पे ये टेबल आपके लिए काम आएगा, क्योंकि लॉजिक्स कहीं ना कहीं एग्जाम टाइम पे अपन थोड़ा प्रेशर में आ जाता है, टेंशन में आ जाता है, तो थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। तो लॉजिक्स भी क्लियर करना है, वो भी मैं अभी क्लियर करूंगा। सो, यहाँ पे लॉन्ग फ्यूचर्स शॉर्ट फ्यूचर्स क्या होता है ध्यान में रखना, भूल गए थे आप लोग, पोजीशन कभी भी स्क्वायर ऑफ होता ही होता है, हम्म, ठीक है। चलो फिर उस बेसिस पे स्टेप बाय स्टेप पहले आइडेंटिफाई किया exporter, currency contract, futures contract कौन से करेंसी में, उससे मुझे पता चला मुझे लॉन्ग करना है। फिर मैं कॉन्ट्रैक्ट्स, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स लेते गया, इनिशियल मार्जिन डिपॉजिट किया, मैच्योरिटी पे जो पैसा है उसको स्पॉट पे कन्वर्ट किया, फ्यूचर्स को सेटल किया, at the same time interest cost भी पे कर दिया, एंड फाइनली मेरे जेब में इतना आया है। अब आपको चेक करना है, फॉरवर्ड लिया होता तो कितना पैसा मिलता आपको, करेंसी को हेज ही नहीं किया होता तो कितना पैसा मिलता, जिसमें आपको सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है, गो फॉर इट। अच्छा है, चलो। सो सर मार्जिन मनी का एडजस्टमेंट फिलहाल कुछ नहीं करना है, the answer is no, because अपन लोग ने यहाँ पे so gain on futures adjust यहाँ पे हो गया है अपना, बाकी जो मार्जिन मनी आएगा वो डिपॉजिट हो जाएगा आपके, उसमें रिटर्न आ जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। अपने को नेट क्या फायदा हुआ है ये। सो सपोज अपन लोग ने सौ रुपया डाला था, अब वो एक सौ पांच हो गया है, तो मेन फायदा कितना हुआ, पांच रुपए का फायदा हुआ है, वो इधर लिख लिया। बाकी तो जो सौ रुपया डाला था वो सौ रुपया वापस आ जाएगा, और उस सौ रुपए का इंटरेस्ट कॉस्ट वो यहाँ पे ले लिया। समझा तू? मार्जिन मनी को ऐसा सोच, वो इतना बड़ा है ना मार्जिन मनी, तो अपने को लग रहा है पांच लाख भी आया, वैसा नहीं। इट्स लाइक सौ रुपया इन्वेस्ट किया था तूने बिजनेस में, ठीक है, अब वो एक सौ पांच हो गया है, तो तेरे को वो बिजनेस से फायदा कितना हुआ, पांच रुपया, तो इधर तूने वो फायदा इधर तूने लिख दिया, बाकी सौ रुपया गया था, सौ रुपया आया, नो टेंशन। समझो एवरीबॉडी? डन। मार्जिन का ट्रीटमेंट भी समझ गया। ये तो मैंने आपको ऐसा सम करवा दिया जिसमें मार्जिन भी है, अभी एक और सम है उसमें मार्जिन है ही नहीं, वो तो आप और इजीली कर पाओगे। उसका भी मैंने देखो नोट लिखवाया यहाँ पे, उसका भी मैंने यहाँ पे नोट लिखवाया, ये देखो यार note, if there is no margin requirement then there will not be step three, then there will directly be step four, and खाली एक ही कैलकुलेशन आप लोग का, एक और दो ही कैलकुलेशन आप लोग का आएगा। हाँ भाई, गॉट इट। सो ये वाला कैलकुलेशन तो आएगा नहीं, उसमें फिर बाद में आपको अगर मार्जिन वाला नहीं है तो स्टेप थ्री उड़ जाएगा आपका, और स्टेप फोर के लिए आपके पास खाली दो ही, अ, चीजें आएगी यहाँ पे, एक रिसिप्ट और payment from foreign of foreign currency and variation margin gain और लॉस इन फ्यूचर्स मार्केट। कच्चा एवरीबॉडी एकदम परफेक्टली दिमाग में सेट हो गया। तो अब CURRENCY FUTURES का question आता है, तो अपन का 10-12 मार्क जो भी है वो कंफर्म सिक्योर हो जाना चाहिए। अब लॉजिकली भी समझ लेते हैं इसको, अब लॉजिकली भी समझ लेते हैं, आ जाओ कि भाई क्या किया है यहाँ पे। देखो, सो, अभी सपोज मैं इंपोर्टर हूं, तो इंपोर्टर हूं, सॉरी पहले एक्सपोर्टर कर लेते हैं क्योंकि वो अभी अपन लोग ने किया ही था। तो अगर मैं सपोज एक्सपोर्टर हूं, देन इन दैट केस क्या हो रहा है पता है क्या, मैं अगर एक्सपोर्टर हूं तो मेरे पास डॉलर आने वाला है, डॉलर और रुपीज में ही रखते हैं, तो मेरे पास डॉलर आएगा तो मुझे टेंशन है कि ये डॉलर का जो, अ, प्राइस है, से for example one dollar is equal to rupees eighty five है, मुझे एज एन एक्सपोर्टर डर है कि अगर ये रुपीज एट्टी हो गया तो, तो डॉलर का गिरने का मुझे डर है क्योंकि मैं एक्सपोर्टर हूं, क्योंकि मैं एक्सपोर्टर हूं, राइट। सो अगर मुझे ये डॉलर के गिरने का डर है, अगर मुझे ये डॉलर के गिरने का डर है तो मैं क्या करूंगा, शॉर्ट कर दूंगा, ठीक है ना। कोई भी चीज अगर आपको गिरने का डर होता है, ठीक है ना, तो आप शॉर्ट कर दोगे ताकि गिरा तो भी आपको फायदा होगा। भाई पुट ऑप्शन या शॉर्ट क्या बोलता है, expectation when you want the market to go down, you want the market to go down. In shorting, थोड़ा ये हाई लेवल का है, मैं अब आप लोग सीधा CURRENCY FUTURES मेरा देख रहे हो तो आप लोग को ये थोड़ा सा हैवी भी लग सकता है, बट इन जनरल मैं बोल रहा हूं you want the market, expect the market to go down, तो आपको नीचे ही चाहिए मार्केट जाए, और अगर वो डॉलर नीचे गया तो आप शॉर्ट कर दो तो वो डॉलर नीचे गया ना तो आपको फायदा हो जाएगा। तो हो सकता है कि करेंसी के टर्म्स में आपको लॉस हो रहा हो, बट फ्यूचर्स आपको शॉर्ट करवा के आपको लेवल पे ले आएगा। अब यहां पे ये कब करता मैं, अगर मेरा फॉरेन करेंसी में ही ट्रांजैक्शन होता तो मैं शॉर्ट कर देता, क्योंकि मुझे डर है कि फॉरेन करेंसी कहीं गिर ना जाए। बट यहां पे कॉन्ट्रैक्ट किसका है, कॉन्ट्रैक्ट है डोमेस्टिक करेंसी का, तो डोमेस्टिक करेंसी में मेरे को डर है कहीं वो ऊपर ना हो जाए। भाई फॉरेन करेंसी गिरना इज एज गुड एज अपना करेंसी ऊपर जाना। अपना करेंसी ऊपर जाना मतलब one dollar equal to rupees eighty five, अगर one dollar equal to rupees eighty हो गया तो अपना करेंसी ऊपर गया, तो अपना करेंसी ऊपर गया, देन इन दैट केस मुझे क्या करना पड़ेगा, फ्यूचर्स को लॉन्ग करना पड़ेगा। ये one dollar equal to eighty five and one dollar equal to eighty को कन्वर्ट करो, अ, आईएनआर में तो आपको समझ जाएगा। सपोज वन डॉलर इक्वल टू क्या होता है, one dollar equal to rupees eighty five को कन्वर्ट करो रुपीज में तो आ जाएगा आपका one rupees is equal to one upon eighty five. कितना आता है बोलो बोलो बोलो, टेल टेल कितना आता है, one rupees equal to one upon eighty five, बोलो बोलो कितना आता है, Zero point zero one one seven six, बराबर है। अब मुझे डर है कहीं ये रुपीस ऊपर ना चले जाए, मतलब अगर ये one rupees equal to one by eighty हो गया ना, तो भाई ये हो जाएगा zero point zero one one seven four. तो मेरे लिए ये चिंता का विषय है, टेंशन वाला काम है, राइट। सो ऐसा कुछ हो गया सपोज, तो सॉरी बढ़ गया, तो मेरे लिए ये एक टेंशन का काम है। तो मैं इस टेंशन को कैसे दूर करूँगा? तो ये देखो रुपीस बढ़ गया, रुपीस बढ़ गया। अब रुपीस बढ़ने में मुझे अगर टेंशन है तो लॉन्ग कर लो, ताकि लॉन्ग किया तो आप फ्यूचर्स में पैसा कमा लोगे लॉन्ग करके। रियल करेंसी में अगर ऊपर भी गया, मेरे को नुकसान भी हुआ, तो फ्यूचर्स उसको हेज कर देगा, फ्यूचर्स उसको काट देगा। समझ में आया? And that is how hedging is used in the forex market. That is how hedging is used in the forex market. With this मैंने आपके कॉन्सेप्चुअली भी ये सिस्टम को सेट कर दिया है। एंड इंपोर्टर के लिए एग्जैक्टली उल्टा हो जाएगा। ए सब्जी गुड एवरीबॉडी, अच्छा है, done. With this I complete currency futures. एक और question है इंस्टीट्यूट का, वो मैं चाहता हूँ आप लोग ट्राई करो, तो आप लोग को भी फील आएगा that yes समझ में आ रहा है कि नहीं। बट वो इजी question है इससे, तो जो इजी question है वो आप लोग के लिए मैंने रखा है होमवर्क के लिए, ताकि आप ट्राई करो और मुझे कमेंट में बताना क्या आप लोग को वो question खुद से आया कि नहीं आया। ठीक है, I will be waiting, I will be waiting. अच्छा, कौन सा है ये question मैं आपको बता देता हूँ। इंस्टीट्यूट का ही question है ये, आई थिंक 37 या कुछ है। Here it is, जज। एंड ये देखो इसमें फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट साइज पाउंड में दिया है, तो समझ जाने का ये क्या है। तो इंपोर्टर है, एक्सपोर्टर है। If future contract is in, क्या बता दूँ ये कि तुम लोग करोगे ट्राई? यस, तुम लोग ट्राई करना एंड then फिर बाद में इसको चाहिए तो रीडिस्कस कर लेंगे। वेरी इजी question, इसमें मार्जिन का टेंशन ही नहीं है। तो आपका स्टेप 3 उड़ गया, तो स्टेप 1 करना है, स्टेप 2 करना है, फिर सीधा स्टेप 4 करना है and you will get the answer. ठीक है, done, sure, well done, thank you. Okay, so my first transaction, first, ये मेरा मैजिक बुक का फर्स्ट लेक्चर है गाइस, ये मेरा मैजिक बुक का फर्स्ट question है जो मैंने तुम लोगों को करवाया है। Time for me to say hasta la vista for this question, for this concept. Comment में बताना कैसा लगा। See you all, take care, keep smiling, many more things coming your way.